Hello dear students, welcome to Excellence Point Classes. तो बच्चों आज का लेक्चर होने वाला है क्लास 7th के लिए। पिछली बार हम लोग class 7th का रैशनल नंबर चैप्टर्स कर रहे थे, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन देख लिया था। आज की क्लास में हम एक्सरसाइज से स्टार्ट करने वाले हैं। So without wasting any time let's get started. बच्चों आइए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 हमसे बोल रहा है list 5 rational numbers in between, मतलब आपको दो नंबर्स दिए हुए हैं और उसके बीच में आपको 5 Rational Numbers फाइंड आउट करना है। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दो नंबर्स दिए हुए हैं माइनस वन एंड जीरो। तो बच्चों इसके डिनोमिनेटर वाले पार्ट में आपको कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, तो हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं माइनस वन अपॉन वन एंड यहाँ पे हम लिख देंगे जीरो अपॉन वन। अब क्या करें तो बच्चों जितने हमको रैशनल नंबर निकालने हैं, जैसे कि यहाँ पे 5 Rational Numbers निकालने हैं तो एक ज़्यादा का हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम क्या करेंगे, माइनस वन अपॉन वन में सिक्स अपॉन सिक्स का मल्टीप्लाई कर देंगे। याद रखिएगा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हम मल्टीप्लाई करेंगे ताकि वो इक्विवेलेंट रैशनल नंबर में कन्वर्ट हो जाए। यहाँ भी हम सेम चीज करेंगे तो बच्चों जीरो अपॉन वन में हम क्या करेंगे, सिक्स बाय सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमारे पास जो नंबर्स आएंगे वो हो जाएंगे minus six by six and zero into six तो बच्चों जीरो हो जाएगा, तो हमारे पास जीरो बाय सिक्स बचेगा। अब देखते हैं तो बच्चों आप देख सकते हैं जीरो से लेके माइनस सिक्स के बीच में 5 नंबर्स आते हैं। क्या क्या नंबर होते हैं, वो होते हैं minus five by six, minus four by six, minus three by six, minus two by six और लास्ट होता है माइनस वन बाय सिक्स। तो देखिए कितनी ईजिली हमने यहाँ पे 5 रैशनल नंबर फाइंड आउट कर लिए हैं। सेकंड नंबर का क्वेश्चन भी सेम है, इसीलिए वो आपके लिए होमवर्क रहेगा। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। थर्ड क्वेश्चन में आप देखिए दोनों के डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला काम आपका ये रहेगा कि आपको डिनोमिनेटर्स को सेम कर लेना है। तो बच्चों सेम हम कैसे करेंगे, जब हम इसका एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम ऑफ 5 एंड 3, हम लोग क्या कर लेंगे, 3 और 5 का एलसीएम निकाल लेंगे। तो आप में से मैक्सिमम को एलसीएम निकालते आता हुआ है 5 और 3 के। सबसे पहले आप 3 से करेंगे, यहाँ हो जाएगा 5, यहाँ पे 1, फिर आप 5 से कर देंगे तो 1 कॉमा वन आपके पास आ जाएगा 3 मल्टीप्लाई बाय 5 जो कि 15 के बराबर होता है। तो इसका एलसीएम आपका 15 आ गया। तो बच्चों हमको क्या करना है, यहाँ पे देखिए माइनस फोर बाय फाइव, इसमें हम क्या करेंगे थ्री बाय थ्री का मल्टीप्लाई करा देंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस ट्वेल्व बाय फिफ्टीन। यहाँ पे देखिए एंड अगला हो जाएगा माइनस टू बाय थ्री। अब इस थ्री को हमको बनाना है 15, हम क्या करेंगे फाइव बाय फाइव का मल्टीप्लाई, तो हमारे पास जो नंबर आ जाएगा वो कितना आएगा माइनस टेन बाय फिफ्टीन।
तो अभी आप देख सकते हैं इन दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो चुके हैं। तो इसका मतलब अभी हम ये वाली प्रोसेस पहुंचे हैं जहाँ पे हमारे पास दोनों के डिनोमिनेटर सेम है। अब हम लोग वही प्रोसेस अपनाएंगे जो हमने यहाँ पे अपनाई है। क्या कि भाई पांच रैशनल नंबर अगर आपको निकालने हैं तो एक ज़्यादा का आप मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए अगर हम माइनस ट्वेल्व बाय फिफ्टीन में सिक्स अपॉन सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे, सिमिलरली अगर हम माइनस टेन बाय फिफ्टीन में सिक्स अपॉन सिक्स का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास कितने आ जाएंगे, यहाँ पे देखते हैं minus seventy two upon fifteen six ninety होता है। और सिमिलरली अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटी अपॉन नाइन्टी। अब इसके बीच में टोटल ट्वेल्व नंबर्स आ रहे हैं, आपको पाँच ही की ज़रूरत है, आप लिख सकते हैं minus seventy one upon ninety, minus seventy upon ninety, then minus sixty nine upon ninety, minus sixty eight upon ninety और माइनस सिक्सटी सेवन अपॉन नाइन्टी। ये आपके पांच रैशनल नंबर हो गए। इसके अलावा भी आप minus sixty one upon ninety तक इसके बीच में जितने भी नंबर हैं आप लिख सकते हैं। सिर्फ पांच नंबर्स की हमको रिक्वायरमेंट है। दो क्वेश्चन होमवर्क में रहेंगे, अभी आप होमवर्क क्वेश्चन देखिए। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू से। बच्चों क्वेश्चन नंबर टू है कंप्लीट द पैटर्न. इसका मतलब आपको आगे चार और रैशनल नंबर्स लिखने हैं। देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले आप लोग अगर देखें तो माइनस थ्री के बाद माइनस सिक्स, फिर माइनस सिक्स के बाद माइनस नाइन, माइनस नाइन के बाद माइनस ट्वेल्व, मतलब ये थ्री थ्री का टेबल चल रहा है। तो सीधी सी बात है, अगले चार अगर नंबर्स की मैं बात करूँ तो वो क्या होंगे, वो होंगे minus fifteen, then minus eighteen, then minus twenty one और देन माइनस ट्वेंटी फोर। यही इसके बाद के चार नंबर होंगे क्योंकि थ्री का टेबल फॉलो कर रहे हैं अपॉन। यहाँ पे देखिए फाइव का टेबल फॉलो कर रहे हैं, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो अब ट्वेंटी फाइव होगा, सीधी सी बात है। देन थर्टी होता है, देन थर्टी फाइव होता है एंड फोर्टी होता है। तो बच्चों ये सीक्वेंस फॉलो हो गया। आगे देख लेते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए वन वन का टेबल चल रहा है, माइनस वन का टेबल है यहाँ पे। तो बच्चों अगर हम देखें माइनस थ्री के बाद क्या आएगा, तो माइनस फोर आएगा, देन माइनस फाइव आएगा, माइनस सिक्स आएगा, लास्ट में माइनस सेवन आएगा। फोर का टेबल चल रहा है यहाँ पे देखिए, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पे सिक्सटीन, देन ट्वेंटी, फिर क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर और लास्ट में आपके पास ट्वेंटी एट आ जाएगा। तो ये सीक्वेंस फॉलो हो गई। दो क्वेश्चन होमवर्क में रहे।
क्वेश्चन नंबर थ्री आ चुका है बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें क्या करना है, इक्विवेलेंट रैशनल नंबर निकालना है। पिछली क्लास में मैंने जब आपको इंट्रोडक्शन लेक्चर पढ़ाया था तब मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि इक्विवेलेंट रैशनल नंबर में हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में सेम नंबर से या तो मल्टीप्लाई करते हैं या तो डिवाइड करते हैं। अगर नंबर छोटा होता है तो हम मल्टीप्लाई करते हैं जनरली, और अगर बड़ा फ्रैक्शन होता है तो हम डिवाइड कर देते हैं। वहाँ पे देखते हैं यहाँ पे माइनस टू बाई सेवन ये छोटा है, स्मॉलेस्ट है, तो हम यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे। Minus two by seven multiply by आप टू अपॉन टू का मल्टीप्लाई करा लीजिए, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस फोर अपॉन फोर्टीन हो जाएगा पहला आंसर। आगे क्या और देख लीजिए, minus two by seven multiply by क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन थ्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा, minus six upon twenty one. Next आप लोग देख लें, minus two by seven multiply by हम करा देंगे फोर अपॉन फोर, कितना हो जाएगा, minus eight by twenty eight. और लास्ट देख लेते हैं, minus two by seven multiply by हम करा लेते हैं यहाँ पे फाइव बाय फाइव का, कितना हो जाएगा, minus ten upon thirty five. और देखिए कितनी आसानी से हमने यहाँ पे चार इक्विवेलेंट रैशनल नंबर निकाल लिए हैं। सेम यहाँ पे भी करना है बच्चों, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है तो यहाँ पे हमको स्टैंडर्ड फॉर्म की नीड भी नहीं है अभी। आप लोग को अगर इक्विवेलेंट रैशनल नंबर निकालने हैं तो यहाँ पे आप सेम नंबर का मल्टीप्लाई करा दीजिए तो आपके पास इक्विवेलेंट रैशनल नंबर मिल जाएंगे, भले ही वो स्टैंडर्ड फॉर्म में हो या नहीं हो, हमको उससे कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे आप सीधा सीधा five upon minus three multiply by, बच्चों हम यहाँ पे अगेन टू बाई टू का करा देंगे तो कितना हो जाएगा, ten upon minus six. Next देखिए फाइव अपॉन माइनस थ्री में हम क्या करा देंगे, थ्री अपॉन थ्री का मल्टीप्लाई करा देंगे, कितना हो जाएगा, fifteen upon minus nine. Next देख लेते हैं तो five upon minus three multiply by four upon four, तो यहाँ पे हमारे पास कितना हो जाएगा, ट्वेंटी अपॉन माइनस ट्वेल्व। और लास्ट हमारे पास five upon minus three multiply by five upon five is equal to twenty five upon minus fifteen. और ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। तो अगले लेक्चर में आपसे मिलूंगा बाकी के बचे हुए क्वेश्चंस के साथ। देखना ना भूलें excellence point classes का अगला video. Thanks for watching, have a nice day.